डियर स्टूडेंट्स, पिछले लेक्चर में हमने Thevenin's theorem के बारे में पढ़ा था और हमने ये देखा था कि कोई भी द्वि टर्मिनल जाल जो है उसको एक वोल्टा स्रोत तथा उसके साथ श्रेणी क्रम में एक प्रतिबाधा के रूप में प्रतिस्थापित किया जा सकता है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं Norton theorem. तो हमारा आज का टॉपिक है Norton's theorem. तो हमारे लिस्ट के अनुसार हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं नॉर्टन प्रमेय तक। पीछे के जितने भी टॉपिक्स हैं वो सब मैं डिफरेंट लेक्चर्स में कवर कर चुका हूँ। अब देखें पहले Norton's theorem क्या है। इस प्रमेय के अनुसार विभिन्न ऊर्जा स्रोतों तथा प्रतिबाधाओं से युक्त कोई भी द्वि टर्मिनल रैखिक जटिल जाल, मतलब यहाँ पर भी उसी तरह से है जैसे Thevenin theorem में था कि वहाँ पर भी हमने द्वि टर्मिनल रैखिक जटिल जाल लिया था जिसमें कि विभिन्न ऊर्जा स्रोत हैं और प्रतिबाधाएँ हैं। इस जटिल जाल को एक धारा स्रोत I N तथा इसके समांतर क्रम में जुड़ी प्रतिबाधा Zn के द्वारा प्रतिस्थापित किया जा सकता है। ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या फर्क आया? यहाँ पर फर्क ये आ गया कि Thevenin theorem में हमने वोल्टा स्रोत और उसके श्रेणी क्रम में एक प्रतिबाधा ली थी, है ना। Norton theorem में वो क्या कह रहा है कि आप एक क्या ले रहे हैं, धारा स्रोत, आप एक धारा स्रोत ले रहे हैं, राइट, और उसके समानांतर क्रम में एक प्रतिबाधा ले रहे हैं Zn Norton के अनुसार और धारा स्रोत I N। Alright, ये किसके अनुसार? Norton's theorem के अनुसार। आज हम जो पढ़ रहे हैं वो है Norton's theorem. ओके, तो ये हम ले रहे हैं। Thevenin theorem में हमने क्या देखा था? Thevenin theorem में हमने देखा था एक स्रोत लिया हमने, और उसके साथ श्रेणी क्रम में एक प्रतिबाधा ले ली। ये हो गया आपका ई थेवेनिन ई टी एच लिया था अपन ने, ये लिया था जेड टी एच। और अब यहां पर क्या है आपका लोड जेड आर, यहां पर भी आपका लोड है जेड आर। ऑलराइट, तो अंतर देख लिया आपने। थेवेनिन थ्योरम में हमने वोल्टा स्रोत और उसके साथ श्रेणी क्रम में एक प्रतिबाधा, इससे हम किसको रिप्लेस किया था हमने, हमारे जटिल जाल को, जिसको अपन ने टी नेटवर्क के रूप में लिया था। Norton's theorem के अनुसार Norton's theorem कहता है कि यहां पर आप क्या ले रहे हैं, एक धारा स्रोत और उसके समांतर क्रम में Zn, मतलब उसी जटिल जाल को हम एक धारा स्रोत और उसके समांतर क्रम में एक प्रतिबाधा के रूप में प्रतिस्थापित कर सकते हैं। ठीक है ना। देखें आगे क्या कहता है ये, धारा स्रोत की धारा। अब यहां पर क्या है, धारा स्रोत की धारा I N उस धारा के बराबर है जो परिपथ के दोनों दिए हुए टर्मिनलों ए तथा बी को लघुपतित करने पर प्राप्त होती है। तो यहां क्या कहा कि धारा I N, धारा I N आपको कैसे मिलेगी, जब आपका जो परिपथ जैसे हमने इस, इस केस में लिया था, उसको यदि अपन इस तरह से बना लें, इस तरह से कुछ हमने लिया था Z1, Z2 and Z3, यहां पर वोल्टेज सोर्स और यहां पर हमारा लोड ZR। ठीक है, ये था E। ऑलराइट, तो नॉर्टन के अनुसार क्या है कि I N धारा जो है, यदि आपको I N धारा प्राप्त करनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये जो लोड है, हैं, इसको आपको शॉर्ट कर देना पड़ेगा, इसको हटा देना पड़ेगा यहां से, इसको हटा के और इसको शॉर्ट कर देंगे आप, जिससे कि आप I N धारा को प्राप्त कर सकें। तो जो धारा फिर इसमें से बह रही होगी वो धारा क्या हो जाएगी, I N धारा हो जाएगी। ठीक है ना। जबकि थेवेनिन के केस में हमने क्या किया था, वोल्टा स्रोत को प्राप्त करने के लिए हमने इसको ओपन कर दिया था, इस टर्मिनल को ओपन करके और हमने ETH को प्राप्त किया था जो कि इस टर्मिनल पर वोल्टा थी। यहां पर हमने क्या किया, शॉर्ट किया। तो ये ध्यान रखना इस चीज को आपने, ठीक है ना, कि थेवेनिन के केस में तो हम टर्मिनल्स को ओपन कर देते हैं वोल्टा स्रोत का मान निकालने के लिए, राइट, जो तुल्य वोल्टा वोल्टा स्रोत है। और नॉर्टन के केस में हम इसको शॉर्ट कर देते हैं। ओके, तो नाउ अब पहला चीज तो हमने ये देख ली कि I N हम कैसे निकालेंगे कि हम आउटपुट टर्मिनल्स को शॉर्ट कर देंगे और धारा का मान निकाल लेंगे जो इसमें से बह रही है, और वो आसानी से निकाल सकते हैं। जब इसको हमने शॉर्ट कर दिया तो कौन कितनी धारा बह रही है वो निकाल सकते हैं। और दूसरी चीज, अब हमको जेड एन भी चाहिए, तो जेड एन हम कैसे निकालेंगे, जैसे कि हम थेवेनिन में करते थे। थेवेनिन में हमने क्या किया था कि वोल्टा स्रोत को हटाकर उसकी जगह क्या कर दिया था हमने, वोल्टा स्रोत को हटाकर उसके आंतरिक प्रतिबाधा से इसको प्रतिस्थापित कर दिया था, राइट। अब यहाँ पर आंतरिक प्रतिबाधा चूँकि हमने नहीं ली है तो हमने वहाँ पर भी ऐसे ही किया था कि इसको शॉर्ट कर दिया था। शॉर्ट करने के बाद यहाँ पर हमने इसको ओपन रखा था, ऑलराइट, यहाँ ओपन कर दिया था। तो ओपन करके अब यहाँ पर जो प्रतिबाधा थी वो क्या थी, ZTH। उसी प्रकार से नॉर्टन के थ्योरम में भी हमें सेम वही काम करना है कि हमें दोनों टर्मिनल को खुले रखना है और यहाँ पर जो वोल्टा का स्रोत है उसकी जगह उसकी आंतरिक प्रतिबाधा लगा देनी है, और उसको लगाने के बाद जो यहाँ पर प्रतिबाधा मिलती है वही प्रतिबाधा जो है वो ZN होगी। तो हम देखते हैं कि ZN और ZTH वो तो समान ही हो गए, एक समान हो गए, क्योंकि ZTH भी हम उसी तरह से निकाल रहे हैं और ZN भी हम उसी तरीके से निकाल रहे हैं, ठीक है, ऑल राइट। अब, अब हम ये पूरा सर्किट नहीं लेंगे, ओके। Norton's theorem को प्रूव करने के लिए हम Thevenin's theorem की सहायता लेंगे। हमने देख लिया था कि Thevenin's theorem सत्य है, ऑलराइट। तो Thevenin's theorem को सत्य मानते हुए हम प्रूव करेंगे कि जो नॉर्टन कह रहा है वो भी सत्य है, ठीक है। तो इसका मतलब कि हमारा ये जो सर्किट हमने लिया Thevenin's theorem का, ये circuit, right, this is because of Thevenin, ये थेवेनिन के कारण है और ये नॉर्टन के कारण है। तो Thevenin's theorem को हम यहाँ पर सत्य मान लेते हैं, ऑलराइट। तो Thevenin's theorem को सत्य मान लिया तो हम पहला केस लगाएँगे। पहला केस में क्या कि हमको Z R, Z R को हटा देना है, हैं? ये जो ZR है इसको हटा दें हम और इसकी जगह हम क्या करते हैं, शॉर्ट कर दें, और शॉर्ट करके हम धारा निकाल लें तो वो धारा क्या हो जाएगी, I N हो जाएगी, ऑलराइट। तो हमारा जो दूसरा सर्किट बनेगा इस तरह का बनेगा I N निकालने के लिए। ये शॉर्ट कर दिया दोनों टर्मिनल, ऑलराइट। ये है हमारा ZTH और ये है ETH, okay. तब इसमें से बहने वाली धारा क्या हो जाएगी, I N Norton के हिसाब से। सो, हम लिख सकते हैं I N that is equal to E T H upon Z T H, ठीक है। यहां से क्या था, यहां पे I R है ना, ये I R, I R क्या था हमारा, I R is equal to E T H upon Z T H plus Z R, E T H upon Z T H plus Z R, ये आई आर था, ठीक है। आई एन हमने निकाल लिया नॉर्टन के हिसाब से, इसको अपन ने क्या कर दिया, शॉर्ट कर दिया, और शॉर्ट करके आई एन का मान हमने प्राप्त कर लिया। अब हम यहां पर इस, अ, नॉर्टन के अनुसार जो ये है, तो हमारे पास आई एन का मान तो आ गया। अब जेड एन का मान हम निकालें तो जेड एन का मान क्या हो जाएगा, जेड एन का मान जेड टी एच हो जाएगा, क्योंकि वो हमने देख लिया कि जेड एन भी हम उसी तरह से निकालते हैं। तो यहाँ पर जेड एन जो है आपका that is equal to Z T H, ठीक है। तो इस हिसाब से यहां से यदि हम देखें तो आई आर क्या हो जाएगा, इसको हम यहां पुटअप करें तो I R that will be equal to E T H upon Z N plus Z R, this will be your I R, ठीक है। अब यदि यहां पर जो धारा हमने ली जो जेड आर से बह रही है, और यहां पे धारा को यदि हम मान लें आई आर डैश, और यदि इन दोनों धाराओं का मान एक समान हो तो हम मान सकते हैं कि ये दोनों सर्किट जो है वो एक दूसरे के समतुल्य हैं। यानी यदि थेवेनिन प्रमेय सत्य है तो नॉर्टन प्रमेय भी सत्य होगा, राइट। परंतु आई आर बराबर आई आर डैश हमको मिलना चाहिए। तो चलिए पहले आई आर डैश निकालते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये धारा जो है आपकी आई एन है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर करंट डिस्ट्रीब्यूशन लॉ लगाते हैं, हैं? आपको अभी समझा देते हैं, क्योंकि इसका यूज बहुत पड़ेगा, पूरे किताब में पड़ेगा, पूरी Electronics में पड़ेगा, एमएससी पढ़ेंगे आप तो उसमें भी पड़ेगा, तो इसलिए इसको समझना आवश्यक है। तो करंट डिस्ट्रीब्यूशन लॉ क्या होता है वो देख लें, फिर हम इसके ऊपर आते हैं। तो मान लीजिए हमारे पास दो रेजिस्टेंस हैं, ओके, यहां से धारा आई बह रही है, ये रेजिस्टेंस अपन ने ले लिया मान लीजिए आर वन और आर टू, ओके। तो यदि इसमें से धारा मान लीजिए आई टू है, तो इसमें से धारा क्या हो जाएगी, आई माइनस आई टू। मतलब यदि हम इसमें से धारा निकालना चाह रहे हैं जो कि आई टू धारा से अपन लिख रहे हैं, तो यहां से धारा आई माइनस आई टू हो जाएगी क्योंकि टोटल आई है। तो अपन लिख सकते हैं कि यहां पर जो विभवांतर है वही विभवांतर यहां पर है, तो हम लिख सकते हैं I minus I two into R one, right, is equal to I two into R two.
और I2 के टर्म्स एक साथ ले लें तो I into R one that is equal to I two into R one plus R two और I two that is equal to R one upon R one plus R two into I. तो आप देखिए क्या देख रहे हैं आप, यदि अपने को आई टू निकालना है इस तरह के सर्किट में, आई टू निकालना है तो हम क्या करेंगे, इस तरह से एक्सप्रेशन लिखेंगे कि हम जो दूसरा रेजिस्टेंस है उसको तो न्यूमरेटर में ले लिया, दोनों का सम हमने नीचे ले लिया और जो कुल धारा है उससे यहाँ पे मल्टीप्लाई कर, राइट। तो यदि इसी तरीके से यदि मान लीजिए ये सेम सर्किट हम ले लें, this is R one, this is R two, this is I, और मान लीजिए इसमें से बहने वाली धारा I one है, तो अब हमें इतना पूरा करने की आवश्यकता नहीं है, हम सीधा सीधा क्या लिख सकते हैं, I one is equal to दूसरा रेजिस्टेंस ले लें आर टू अपॉन दोनों का योग R one plus R two into the total current I. इसको कहते हैं करंट डिस्ट्रीब्यूशन लॉ, धारा का वितरण का नियम, ठीक है। तो यहां पर इस करंट डिस्ट्रीब्यूशन लॉ को हम यहां अप्लाई करेंगे। तो हमें चाहिए I R dash, total धारा है I N, तो I R dash यदि हम लिखना चाहें इस करंट डिस्ट्रीब्यूशन लॉ से, तो हमारे पास I R dash क्या हो जाएगा, I R dash that will be equal to, दूसरा रेजिस्टेंस ले लेंगे ऊपर Z N, Z N upon दोनों का योग Z N plus Z R, Z N plus Z R into I N, into I N, ठीक है ना। अब यहां पर जो जेड एन है that is equal to Z T H, तो your I R dash that is equal to Z N upon Z T H plus Z R into I N, right. And Z N यहां पे भी जेड टी एच लिख सकते हैं, this also will become Z T H because Z N is equal to Z T H. Now I N is equal to E T H upon Z T H, so this will be equal to Z T H upon Z T H plus Z R into E T H upon Z T H, और this will be equal to, ये दोनों कैंसिल हो गए तो आपके पास आ गया E T H upon Z T H plus Z R, this is your I R dash. तो ये एक्सप्रेशन लें और ये एक्सप्रेशन लें, ये वाला, right. This is your equation number one and this is your equation number two. So from equation one and two you can write I R is equal to I R dash. So from equations 1 and 2 IR is equal to IR dash. तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि यदि थेवेनिन प्रमेय सत्य है तो नॉर्टन प्रमेय भी सत्य है, और थेवेनिन प्रमेय सत्य ये हमने पिछले लेक्चर में प्रूव किया हुआ था। तो इसका मतलब क्या हुआ कि नॉर्टन का जो प्रमेय है वो भी सत्य है, ठीक है ना। तो अब हम देखेंगे कि जिस तरह से हमने थेवेनिन के प्रमेय में देखा था क्या क्या डिफरेंट स्टेप्स होती हैं, उसी प्रकार से नॉर्टन प्रमेय में भी हम देखेंगे कि जब हमको कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करना है तो क्या क्या स्टेप्स हमको उसमें ध्यान में रखनी है या क्या क्या स्टेप्स हम किस तरह से आगे बढ़ेंगे उसको करने के लिए। ओके, तो ये दोनों इंग्लिश और हिंदी में मैंने दिया है, इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर और ये हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है ना। तो अब हम यहाँ क्या करेंगे, इसके हिसाब से ये पूरी स्टेप से आप देख लीजिएगा, मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ जो ये स्टेप्स हैं। तो सबसे पहला काम क्या करेंगे आप, पहला काम कि जो भी आपको सर्किट दिया हुआ है, जैसे ये सर्किट दिया हुआ है, तो ये टी नेटवर्क में तो सारा जाल आ गया और यहाँ पे ये आपका लोड दिया हुआ है ZR। तो पहला काम आपने क्या करना है कि इस लोड को हटा देना है, जो भी ZR load है, और इसको हटाकर और इसे शॉर्ट कर देना है। ये पहली स्टेप में आपको करना है। इसको आपने शॉर्ट कर दिया और फिर क्या निकालना है, I N का मान निकालना है। किससे बहने वाली धारा, इससे, राइट। यहां से जो धारा बह रही है I N, उसका मान आप निकालेंगे, ठीक है, हैं? तो धारा आप निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ इस केस को ले लें अपन, इस केस में क्या है, Z2 और Z3 दोनों क्या है, समानांतर क्रम में है, और फिर Z1 के साथ सीरीज क्रम में है। तो कुल धारा जो यहां से बह रही है, मान लीजिए इसको अपन आई मान लें, हैं, तो आई का मान हमें मिल जाएगा। फिर हमने वही करंट डिस्ट्रीब्यूशन लॉ लगाएंगे, उसके हिसाब से हमको I N का मान मिल जाएगा, ठीक है ना। तो वो आप कर सकते हैं। अब मैंने आपको ये बता दिया। तो यहाँ Z2 Z3 upon Z2 plus Z3 plus Z1, right, ये तो क्या हो जाएगा पूरा इसका तुल्य प्रतिबाधा हो जाएगी, और E अपॉन that quantity, मतलब आपका जो है I जो है, I will be equal to, इस सर्किट के लिए I that will be equal to E upon Z1 plus Z2 Z3 upon Z2 plus Z3, ये मान आपका I का आ जाएगा यहां पर, ठीक है ना। तो अब ये I का मान क्या इन दोनों में विभाजित हो रहा है और हमको I N निकालना है, तो I N कैसे निकालेंगे, वही डिस्ट्रीब्यूशन लॉ लगाएंगे यहाँ पे, तो I N हो जाएगा आपका I N that will be equal to, हमको कौन सा लेना है, दूसरा इंपिडेंस लेना है, जेड थ्री। तो Z three upon Z two plus Z three, ये आ गया, right. Z three upon Z two plus Z three into I, ये जो हमने करंट निकाला इंटू आई। तो ये सॉल्व कर सकते हैं आप, ये सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो आपको क्या मिल गया, I N मिल गया। ये पहला स्टेप आपको करना है जब प्रॉब्लम सॉल्व करना है। और दूसरे स्टेप में हमें क्या करना है, इसको ओपन कर देना है, इसको ओपन कर दे, इस टर्मिनल को ओपन कर दिया और जो हमारा स्रोत है ऊर्जा का उसको हटा के उसकी जगह क्या कर दिया, उसकी आंतरिक प्रतिभा, प्रतिरोध, उससे उसको प्रतिस्थापित कर दिया। तो अब यहाँ पे जीरो है तो अपन ने इसको ऐसे ले लिया। अब ये सिंपल है, यहाँ पे, यहाँ पे अब हमको क्या निकालना है, जेड एन का मान निकालना है। तो जेड एन का मान क्या हो जाएगा, जेड वन जेड थ्री तो पैरेलल में हो गए, तो अब आप यहाँ पर क्या मिल गया, Z N that will be equal to श्रेणी क्रम में किसके साथ, जेड टू के साथ, तो Z two plus Z one Z three, Z one Z three upon Z one plus Z three. तो इस तरह से आपने I N निकाल लिया, आपने जेड एन निकाल लिया, बस आपका सर्किट तैयार। अब आपको क्या करना है, अब आपको सीधा सीधा यहाँ पर एक धारा का स्रोत दिखाना है I N, जिसका मान होगा, यहाँ पर आपने जो इंपिडेंस निकाला जेड एन वो दिखाएँगे आप, और फिर ये जो दो आउटपुट टर्मिनल हैं इसके बीच में क्या लगा देंगे, जेड आर लगा देंगे, ऑलराइट। और जेड आर लगा के अब इसमें से जो बहने वाली धारा है, हैं, जो आपको निकालनी है, तो वो I R that will be equal to, ये तो आपकी हो गई I N, तो now I R that will be equal to, again current distribution law लगाइए, तो I R will be equal to Z N upon Z N plus Z R into I N. तो इस तरह से आप धारा का मान प्राप्त कर सकते हैं। तो ये था आपका Norton's theorem. तो इसकी पूरी स्टेप जो है मैंने आपको इसमें दी हुई है, ये आप इसमें देख सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने साथियों के साथ, तो वो भी इससे लाभान्वित हो सकें, और अपने कमेंट्स दीजिए। और साथ में यदि अभी तक सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और अपने साथियों से भी कहें कि वे भी इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि जितने भी फ्यूचर में वीडियोस आने वाले हैं उन सबसे न सिर्फ आप बल्कि आपके साथी भी लाभान्वित हो सकें। तो अंत में thank you for watching this video. तो थैंक यू वेरी मच।